दोस्तों, यदि हम मीम टोकन की कैटेगरी देखें तो पिछले लास्ट थर्टी डेज़ का रिकॉर्ड अगर चेक करोगे तो pepe 144 परसेंट इंक्रीज हुआ है, दूसरे नंबर पर फ्लोकी 75 के साथ है, तीसरे पर अगर आप देखेंगे तो दूसरे कॉइन दिखेंगे लाइक बोंक वगैरह मान लो। लेकिन यहाँ पर अगर हम Shiba का नंबर देखें तो आठ परसेंट का है लास्ट थर्टी डेज़ में। आज की कंडीशन में Shiba Inu के साथ थोड़ा सा दोहरा रवैया अख्तियार किया जा रहा है खुद इन्वेस्टरों के द्वारा, यानी कि जो छोटे बड़े ट्रेडर थे और जो कुछ खास व्हील्स थी वो भी कहीं ना कहीं Shiba को अवॉइड करके दूसरे कॉइन की तरफ आकर्षित हो रही है। हाल ही में एक डेटा आया था जिसमें बताया गया था कि यदि ऐसा कुछ हुआ, यानी कि pepe और फ्लोकी ने कुछ अच्छा परफॉर्मेंस किया और एक रेजिस्टेंस के पार प्राइस पहुंची, तो Shiba Inu के दस हज़ार से ज़्यादा अकाउंट्स ख़त्म हो जाएंगे, यानी कि बंद हो जाएंगे, यानी कि उनका पूरा पैसा इन मीम टोकन की तरफ शिफ्ट होने के गुंजाइश या चांसेस बताए गए थे। लेकिन क्या हम ये सोच सकते हैं कि बिटकॉइन के हाल्विंग के बाद Shiba Inu में कोई ख़ास ग्रोथ नहीं हुई, तो क्या Shiba Inu के दिन जा चुके हैं और Shiba Inu में वो मूवमेंट नहीं होने से क्या जो इन्वेस्टर है वो दूसरे मीम टोकन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं? अगर हाल ही की घटनाओं को हम देखें तो बहुत कुछ मालूम पड़ता है जो इस वीडियो में मैं आपको डिस्कस करूंगा, क्योंकि आपके मन में भी इस टाइप के प्रश्न चल रहे होंगे जिससे जिससे इस वीडियो का आपकी संतुष्टि ज़रूर मिलने वाली है। एंड तक वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर सकते हैं। और Shiba के बारे में आपकी क्या मत है, ओपिनियन है, कमेंट्स में ज़रूर अपनी राय लिख देना वहाँ पर। देखिए, Shiba Inu एक ऐसा कॉइन है जो उलटफेर के लिए जाना जाता है। आज की कंडीशन में भले ही मीम टोकन में कंपटीशन आने से Shiba के थोड़ा सा यहाँ पर डाउनफॉल दिख रहा है या फिर इसमें ग्रोथ नहीं दिख रही है। आज के टाइम पर अगर आप देखोगे तो dogecoin की स्थिति बहुत बुरी हो चुकी है, लेकिन ऐसा नहीं कहा जा सकता कि dogecoin कमबैक नहीं कर सकता, लेकिन उसकी तुलना में Shiba Inu में कमबैक करने के ज़्यादा चांसेस हैं। आज dogecoin को कोई पूछ नहीं रहा है, रिकॉर्ड अगर चेक करोगे तो बहुत कम दिख रहा है। वैसा ही Shiba Inu की स्थिति यहाँ पर निर्मित हो रही है। लेकिन क्या pepe और फ्लोकी जैसे कॉइन कभी भी Shiba Inu को बीट कर सकते हैं और क्या पीछे छोड़ सकते हैं? ये शायद आज की कंडीशन में थोड़ा सा अगर शॉर्ट टर्म रैली के पॉइंट व्यू से सोचे तो ऐसा लगता है कि हाँ यार, pepe Shiba जैसे कॉइन आगे निकल रहे हैं या फिर कोई सा नया मीम टोकन आगे निकल रहा है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के पॉइंट व्यू से सोचे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है। Shiba Inu में उलटफेर करने का मादा है क्योंकि इसने कई बार ऐसा करके दिखाया है। अगर जब हम लॉन्ग टर्म की दृष्टि से देखें तो ज़्यादातर इन्वेस्टर और व्हेल्स का ये विश्वास है कि Shiba एक परफेक्ट कॉइन हो सकता है। खुद लूसी ने एक बार यहाँ पर स्टेटमेंट दिया था कि हम कोई 50-100 परसेंट का प्रॉफिट लेकर आगे नहीं बढ़ रहे हैं, हमारा जो टारगेट है वो Shiba Inu को किंग मेकर बनाना, यानी कि हम एक बड़े ब्रेकआउट, एक बड़े लॉन्ग टर्म विजन के साथ बढ़ रहे हैं।
हम Shiba को लाइक एक ब्लॉकचेन बनाना चाह रहे हैं जैसे शिबेरियम के साथ। हम जितने भी हमारे जो प्रोजेक्ट है बड़े बड़े, उन सभी प्रोजेक्ट के दम पर Shiba Inu को हर इन्वेस्टर की पहली पसंद या उसके पोर्टफोलियो में जगह बनाना या जगह देखना चाहते हैं। अगर लूसी एंड उनकी टीम का अगर हम स्टेटमेंट समझे और अगर डिटेल में समझने का प्रयास करें तो Shiba Inu के साथ वो लॉन्ग टर्म खेलना चाहते हैं। अब इन्वेस्टर भी अगर इस बात को समझते हैं तो ऑब्वियसली वो भी लॉन्ग टर्म खेलना चाहेंगे। लॉन्ग टर्म से मतलब 2025 का टारगेट, 2027-28 का टारगेट, एक टारगेट 2030 का और उसके बाद का, यानी कि जिस टाइप से अलग अलग कंट्रीज़ में क्रिप्टो करेंसी को स्वीकार किया जा रहा है, जिस टाइप से अलग अलग क्रिप्टो करेंसी को अच्छे नज़र से देखा जा रहा है, जिसमें यूएस का सबसे बड़ा योगदान है, जैसे बिटकॉइन, ethereum का ईटीएफ ला देना, और अलग अलग कंट्रीज़ क्रिप्टो को रेगुलेट करने के बारे में विचार करना, खासकर इंडिया में सेबी के द्वारा ये कहना कि क्रिप्टो को नियामक के जरिए रेगुलेट कर लो, यानी कि नियम कायदे बना दो, ये बड़ा माइलस्टोन रहेगा। और ये कुसामा एंड टीम जानती है कि Shiba को लेकर उनके बड़े प्लान क्या है और इसीलिए वो लॉन्ग टर्म के पॉइंट व्यू से चल रहे हैं, क्योंकि दुनिया भर में क्रिप्टो करेंसी को जो बुरी नज़र से देखा जा रहा था वो पॉइंट व्यू बदल रहा है और यही कारण है कि Shiba को वो बड़े किंग मेकर बनते हुए देखना चाह रहे हैं। अगर हाल ही में एक आपने न्यूज़ देखी होगी कि डोनाल्ड ट्रंप अपने कैंपेन में शिब बिटकॉइन सहित Shiba Inu को शामिल करते हैं। अब ये कोई छोटी मोटी घटना नहीं है, यानी कि कुल मिला के जो लूसी ने उस दिन स्टेटमेंट दिया था वो सही साबित हो रहा है कि हम बड़े विजन से आगे बढ़ रहे हैं। अब इतने बड़े राष्ट्रपति उम्मीदवार उनकी तरफ से बिटकॉइन के साथ Shiba को शामिल कर लेना Shiba की पोटेंशियल, Shiba की पावर को बताता है। और जो लोग कहते हैं ना कि यार Shiba भी नहीं बढ़ रहा है और हम तो यहाँ से निकल कर दूसरे कॉइन में जा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं अपना ही नुकसान कर रहे हैं। क्योंकि आज का आप आज मत देखो, अगर आप कल देखोगे ना तो Shiba आपको परफेक्ट कॉइन लगेगी। आज ये बढ़ रहे हैं, कुछ कॉइन भले ही बढ़ रहे हैं, मैं यहाँ पर किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, रियल बता रहा हूँ, जो भी रियलिटी है। देखिए शॉर्ट टर्म से मेरा नज़रिया अलग होता है, लॉन्ग टर्म के विज़न से मेरा नज़रिया अलग होता है। आप ये नहीं कह सकते कि pepe की अभी आप तारीफ़ कर रहे थे पिछले वीडियो में, अब आप इसकी बुराई कर रहे हैं। देखिए हर चीज़ का एक नज़रिया होता है, हर चीज़ की कंडीशन होती है, उस हिसाब से निर्णय लिया जाता है। ये क्रिप्टो मार्केट है, ये कोई सब्जी मार्केट नहीं है जहाँ पर एक ही तराजू में सबको तोला जाए। समझना मेरी बात को, नहीं तो आप कमेंट्स में कुछ भी कहने लग जाओ।
pepe के साथ कंडीशन अलग है, pepe में कब इन्वेस्ट करना चाहिए कब नहीं, किस हिसाब से करना चाहिए, क्या कंडीशन रहेगी, लेकिन बजाय Shiba से इसकी तुलना विपरीत हो जाएगी कंडीशन। तो ये चीज़ मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, प्लीज़ इस बात को समझना। तो यहाँ पर वही चीज़ हो रही है कि Shiba लॉन्ग टर्म के विश्वास से इन्वेस्टरों का दिल जीत चुका है। अगर आज की कंडीशन में आपसे मैं कहूँ कि अगले दस साल का किसी भी क्रिप्टो, किसी भी मीम टोकन में इन्वेस्ट करना है तो आप किस पर भरोसा करोगे? दस साल के विज़न के लेकर चल रहा हूँ मैं, आपका आपका मत रहेगा ऑब्वियसली dogecoin और Shiba Inu. ज़्यादा से ज़्यादा आप फ्लोकी पर विश्वास कर सकते हैं, लेकिन और किसी कॉइन पर नहीं कर सकते। आप ये कहोगे कि सर Shiba डोज तो रहेंगे, लेकिन पता नहीं दस साल के बाद बाकी की कॉइन मार्केट में रहे अथवा नहीं रहे, पता नहीं इनका क्या हो जाए उस टाइम तक। तो ये एक विश्वास है। आज की कंडीशन में बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन Shiba Inu को एज ए पेमेंट में एक्सेप्ट कर रही है, ये इसकी पोटेंशियल है। बड़े बड़े कैंपेन में Shiba Inu आकर्षित हो रही है, ये बड़ा इसका पोटेंशियल है। बड़े बड़े प्रोजेक्ट Shiba Inu टीम लेकर आ रही है, ये इसकी स्ट्रेंथ है। अब आप सोचिए कि अगले पाँच साल बाद शिबेरियम एक बड़ी ब्लॉकचेन बन गई तो क्या उसका इम्पैक्ट Shiba की प्राइस पर नहीं पड़ेगा, या Shiba का, Shiba को ब्लॉकचेन के लिए नहीं जाना जाएगा? ऑब्वियसली जाना जाएगा, आप समझिए। और उस टाइम अगर Shiba ने इन्होंने अपनी ये बर्निंग को बड़े पैमाने पर एग्जीक्यूट कर दिया लाइक वाया शिबेरियम, तो फिर आप सोचिए कि शिबेरियम Shiba Inu कहाँ तक जा सकता है। तो बड़े विज़न से अगर आगे बढ़ना है तो Shiba Inu को अवॉइड नहीं किया जा सकता है। और इनकी टीम का ये तक, इनकी टीम का मेरे हिसाब से ये है अगला टारगेट कि Shiba को हर पोर्टफोलियो में जगह देना। और किसी भी क्रिप्टो करेंसी की सफलता तब सुनिश्चित होती है जब वो क्रिप्टो करेंसी एक तरीके से सभी लोगों के जुबान पर आ जाए, जो Shiba ऑलरेडी पहले ही कर चुका है। दूसरा, वो क्रिप्टो करेंसी सभी की नीड बन जाए। अगर आपने उस कॉइन को नीड बना दी लोगों की, तो ऑब्वियसली वो कॉइन कभी भी फेल नहीं होगी। जैसे कि लाइक पैसा, अगर हम पैसे को लेकर चले, या फिर चलो पैसा तो एक दूसरा एग्जाम्पल हो जाएगा, हम लेते हैं यूपीआई। आज के कंडीशन में जितने भी यूपीआई है, फ़ोन पे, गूगल पे, एक नीड है, क्योंकि हम उसके इतने आदी हो चुके हैं कि अगर वो नहीं हो तो शायद हमारा काम नहीं चलता है। मेरा तो शायद नहीं चले, आपका पता नहीं है। तो यही नीड Shiba Inu की बनने वाली है कि आपके पास Shiba Inu है, आप कहीं गए उससे आपने पेमेंट कर दिया, आपके पास Shiba Inu है वो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, आपके Shiba Inu है आपके पोर्टफोलियो में है, देखते देखते Shiba Inu की इतनी बातें हो रही है कि Shiba Inu एक टाइम एक डॉलर पहुंच गया भविष्य में। ये फ्यूचर बता रहा हूँ मैं आपको। आप सोचिए आपके पास लाखों Shiba Inu है और वो एक डॉलर पहुंच गया Shiba Inu का प्राइस। जब आपने ख़रीदा था तब चार जीरो थे उसकी <laughs> पॉइंट के बाद। कैसा जस्ट इमेजिन करके देखिए। ये बताता है कि यार जो Shiba Inu है वो एक तरीके से उलटफेर के लिए जाना जाता है और ये उलटफेर भले ही आज नहीं हो रहा है, लेकिन Shiba Inu बड़े उलटफेर का मादा रखता है और ये हिस्ट्री में दिखाया है और फ्यूचर में ये हिस्ट्री बनेगी कि कैसे Shiba Inu ने उलटफेर किया था, ठीक है। और अभी जज्बा बहुत है क्योंकि अभी बुलरन आने दो, वापस Shiba Inu एक दो तीन जीरो किल कर देगी और मैं आपको करोड़पति बना देगी। लेकिन लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से Shiba Inu से कभी किसी को कंपेयर मत करना यार। I hope video enjoy किया होगा। आपका ओपिनियन जरूर कमेंट्स में लिखना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना।